Hello viewers, welcome again to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? होप कि एकदम अच्छे होंगे, तो अच्छे ही रहना। बाकी यार आज की video में आप सभी के सामने आपके ही क्वेश्चंस के जवाब दूंगा। तो हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं, सही देख रहे हैं, आज होने वाली है QnA video. तो दोस्तों आप सभी से ही मैंने क्वेश्चन पूछे थे। मैंने पिछले कल इंस्टा पर स्टोरी डाली थी कि यार आस्क मी एनीथिंग, तो मुझे कुछ भी आप पूछ सकते हैं यूट्यूब से रिलेटेड, मेरे चैनल से रिलेटेड। तो हाँ, पूछे भी बहुत सारे क्वेश्चन। बहुत अच्छा लगा कि आप सभी ने यार मेरे स्टोरी को जो है समझा और क्वेश्चन पूछे। बाकी दोस्तों यार मैं फिर आ चुका हूँ और नई video में आ चुका हूँ। आपको जैसा मैं पिछली video में बोलता हूँ कि video को यार लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट कर दो। चैनल पर अगर नए आए हो तो चैनल को यार ज़रूर सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए अब आज की video को स्टार्ट करते हैं। वैसे आप लोगों के क्वेश्चन थे, अब मैं स्टार्ट कर देता हूँ। तो आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ देखो मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये भी है और आगे भी और हैं। तो मैं सबसे पहले क्वेश्चन है, मैं आपको यहाँ पर साइड में दे दूंगा, यहाँ पर स्क्रीन पे जहाँ पर भी दूंगा, बाद में दूंगा। और पहले आपसे मैं बता देता हूँ यार, ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ये मेरे सारे यूट्यूब से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो मैं आपको बता देता हूँ, कुछ एक थोड़े एक्स्ट्रा <laughs> क्वेश्चन भी, एक्स्ट्रा लेवल के क्वेश्चन भी पूछे गए हैं। तो चलो यार मैं आपको बता देता हूँ। तो सो गाइज करते हैं यार आज की अब इस video को स्टार्ट। तो फर्स्ट क्वेश्चन है अर्जुन का। तो ये लिखते हैं, मुझे आपको कितने रुपीस मिलते हैं?
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
तो भाई मैं बता देता हूँ, मुझे अभी <laughs> एक रुपये भी नहीं मिलता है, तो अभी कुछ नहीं मिलता है यूट्यूब से। तो दूसरा क्वेश्चन है हमारे पास साहिल भाई का, जो इनका रियल नेम है। तो आपकी पहली video बनाने में आपको क्या-क्या कठिनाइयाँ हुई और कैसे आप वन के तक पहुँचे, कितनी मेहनत लगी आपको? भाई बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा स्टार्टिंग में, ग्यारह भी बज जाते थे, बारह भी बज जाते थे, video को बनाने में, एडिट करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता था। और रही बात यार video को शूट करने की, वहाँ पर तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता था, पर अब ऐसा नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइम लगा। ऐसा नहीं है कि ब्लॉगिंग कोई ऐसी चीज़ है, फ़ोन हाथ में पकड़ा ये यूं करके कर दी ब्लॉगिंग।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
बहुत ज़्यादा टाइम लगता है वैसे करने में भी कि शूट करना है, हमें क्या बोलना है ऑडियंस के लिए, तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है उसमें यार, बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता था। बाकी कठिनाइयाँ तो नहीं बोलेंगे इसको, पर ऐसा दिक्कत ये आती थी कि टाइम लगता था एक क्लिप को बनाने के लिए, पहले चार पांच क्लिप बनानी पड़ती थी। ये था पहले पहले स्टार्टिंग में कि ऐसा होता था, पर अब ऐसा नहीं, अब तो एक दो में मेरा हो जाता है क्लियर। बाकी ये है आपका क्वेश्चन, और लिखा है आपने वन के तक पहुंचने में कितनी मेहनत लगी।
वन के तक पहुंचने में यार खुद ही सोचो एक साल का टाइम लगा, तो बहुत ज़्यादा टाइम लगा। एक साल में एक हज़ार सब्सक्राइबर गेन किए, तो आप सोच ही सकते हैं इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर कर दिए वन ईयर में। और इसी तरह से यार आप सपोर्ट करते रहना। बहुत मेहनत लगी यार भाई बन के करते करते, बहुतों को शेयर किया, बहुतों को बोला यार सब्सक्राइब कर दो चैनल, सब्सक्राइब कर दो, बहुत करते थे, नहीं भी करते थे, तो यही मेहनत थी और ज़्यादा कुछ नहीं। बाकी मेहनत थी video बनाने में और कुछ नहीं। मैं video बनाई, मैंने video बनाई तभी जाके लोगों ने चैनल को विज़िट किया, देखा, video होगी तभी तो देखेंगे कुछ, देखी किसी को अच्छी लगी तो मेरे तो मेरी वीडियोस को लाइक किया, और किसी को अगर नहीं लगी अच्छी डिसलाइक भी किया, अगर बहुत अच्छी लगी तब सब्सक्राइब भी कर दिया चैनल को। तो ये है हमारे साहिल भाई का आंसर। तो अगला क्वेश्चन मुझसे किया गया है माउंटेन गर्ल ने, तो ये लिखते हैं कि फर्स्ट ब्लॉग कब बनाया, डेट बताओ। तो मैं आपको बता देता हूँ, मेरा फर्स्ट ब्लॉग जो है 27 मई को मैंने बनाया था और उसी शाम को मैंने अपलोड किया था। ये है माउंटेन गर्ल का आंसर। तो ज़रूर यार बता देना कि जिस जिसके मैं इसमें क्वेश्चन के आंसर बता रहा हूँ, कमेंट में ज़रूर बताना, बता देना। और अगला है लताशा का, ये पूछते हैं मुझसे कि योर फेवरेट सॉन्ग। तो मैं आपको बता देता हूँ यार, मेरा कोई एक फेवरेट सॉन्ग नहीं है कि कोई है तो मैं बताऊँ, <laughs> कोई भी सॉन्ग ऐसा नहीं है कि मैं मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है।
ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।
कोई लगता है अच्छा यूट्यूब में सुन लेता हूँ, नहीं लगा तो फिर नहीं सुनता हूँ, बाकी फेवरेट तो कोई नहीं है। तो अगला क्वेश्चन है हमसे हमारे अभिषेक भाई का, जो जिन्होंने कहा कि अपना नाम भी देना। भाई अभिषेक भाई आपका ही क्वेश्चन है। तो ये पूछते हैं ब्लॉगिंग क्या सोचकर शुरू की थी। तो अभिषेक भाई यार मैं आपको बता देता हूँ, जो मैंने ब्लॉगिंग स्टार्ट की ये कुछ सोच के नहीं की कि मैंने इतना ज़्यादा सोचा कि यार हाँ मैं ब्लॉगिंग करूँगा। मैंने ऐसे ही रैंडमली ये फ़ोन लिया, जैसे मैंने 9 मई को फ़ोन लिया था और 27 मई को मैंने सीधे ब्लॉगिंग करना स्टार्ट कर दिया। और ऐसा नहीं कि मैं कंटिन्यू लगा, मैंने उसके बाद एक video बनाने के बाद बहुत टाइम में रुका, टू थ्री मंथ्स रुका रुका मैं, टू थ्री मंथ्स रुका मैं। तो यार अगला यही है आपका आंसर, और बाकी क्या मैंने ज़्यादा कुछ नहीं सोचा था, रैंडमली ये स्टार्ट की। तो ये हमारे अभिषेक भाई का क्वेश्चन था। बाकी आलिया ने मुझसे पूछा है आपका यूट्यूब में ब्लॉगिंग करियर कैसा था। तो आलिया मैं आपको बता देता हूँ, मेरा अभी तक का यूट्यूब का जो करियर है बहुत अच्छा रहा।
नागिन निघाली मुन्ना डोळा लागला।
मुझे ऐसा नहीं कि कोई किसी ने कुछ कहा तो मतलब बहुत अच्छा रहा, बहुत अच्छा। थोड़ी बहुत बीच में आ जाती है यार, मुसीबतें आ जाती है तो उसको सहन तो करना पड़ता है। बाकी अभी तक यार लिटरली बहुत ज़्यादा अच्छा रहा। बाकी इन फ्यूचर देखते हैं अब कैसा रहता है। और मुझसे पूछा गया पल्लवी ने क्वेश्चन, आप यूट्यूब में ब्लॉगिंग के अलावा भी कुछ करना चाहते हो फ्यूचर में? तो पल्लवी हाँ, मैं और भी कुछ करना चाहता हूँ फ्यूचर में, बहुत कुछ सोचा है,
पैसा ही पैसा होगा।
कुछ करेंगे, बाकी आपको बता देंगे यार। इसी तरह से मेरी वीडियोस देखते रहना, आपको लग जाएगा पता मैं इन फ्यूचर क्या करता हूँ। तो हाँ, मैं करना चाहता हूँ कुछ। बाकी अगला क्वेश्चन है हिमाचली स्टेटस का। तो ये पूछते हैं मुझसे, अपना बायोडाटा दे दो कुछ bro, of fan of your blog.
नहीं।
तो थैंक यू भाई। तो मेरा बायोडाटा यार क्या है, ज़्यादा कुछ नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। मेरा नाम साहिल ठाकुर है और मैं हिमाचल के डिस्ट्रिक्ट कुल्लू से, तहसील आनी से हूँ। तो बाकी और तो कुछ नहीं, और पूछ लेना आप मुझे डीएम करके। और <clears throat> नेहा गोस्वामी ने मुझसे क्वेश्चन किया है, व्हाट मेक्स यू हैप्पी. तो यार आपको बता देता हूँ, मुझे खुशी तब होती है अगर कोई दूसरा, मतलब मतलब मुझे, मैं आपको बता देता हूँ व्हाट मेक्स यू हैप्पी, मैं तब खुश होता हूँ जब मैं किसी दूसरे को खुश करता हूँ। मतलब कोई दूसरा खुश हो उसी में मेरी खुशी है, वहीं पे मुझे खुशी मिलती है।
कैसा लगा मेरा मजाक?
यही है यार, ज़्यादा और कुछ नहीं, मुझे कहाँ खुशी मिलेगी, यही है। बाकी जैसा चला है वैसा चलने दो और आपको बताएंगे आगे। और आर्यन जॉन, आर्यन जॉन का तो एक ही क्वेश्चन है, मुझे आ, बोलते हैं कि एक आनी का मतलब पूरी video बनाए, पूरी आनी की video बनाओ। तो यार मैं बना दूंगा आनी की video, थोड़ा सब्र करो, रुक जाओ, बना दूंगा।
रुको जरा, सबर करो।
और ये क्वेश्चन है आर्यन का कि video बना देना। बाकी अगला क्वेश्चन है प्रीति शर्मा का। तो ये पूछते हैं आपने ब्लॉगिंग करना क्यों चूज़ किया। तो प्रीति आपको बता देता हूँ यार, मैंने वैसे रैंडमली ये ब्लॉगिंग चैनल जो मेरा है ये रैंडमली मैंने स्टार्ट किया। तो मैंने कोई ऐसा नहीं कि मेरे को कोई ऐसा था कि आपको बता देता हूँ मैं, जैसे मैंने यूट्यूब में वीडियोस देखी जिससे मैं मोटिवेट हुआ और मुझे लगा कि यार मैं भी कुछ कर सकता हूँ, मेरे अंदर भी टैलेंट है, मैं टैलेंट को दिखाऊंगा। तो इसी तरह से मैं आज आपके सामने ये video लेकर आया हूँ।
और आज तक की video यही है कि मेरा, यही है मेरा चूज़ करने का यार कि मैंने चूज़ किया। मैं चाहता हूँ कि मैं आप लोगों को अपनी व्लॉगिंग दिखाऊं, मेरा, मेरे अंदर का थोड़ा बहुत जितना भी है टैलेंट है, थोड़ा बहुत है जितना भी है मैं आपको दिखाऊं, यही है। इसी कारण मैंने चूज़ किया कि यार मैं भी ब्लॉगिंग करूँगा, मेरे अंदर भी कुछ है कि मैं भी आपको कुछ दिखाऊं। तो यही है, ज़्यादा कुछ मैंने फिर सोचा नहीं था कि यार मैं भी ब्लॉगिंग करूँगा, बाकी आप देख ही रहे होंगे कर रहा हूँ अभी। तो यही है प्रीति मेरे चूज़ करने का कारण, और ज़्यादा कुछ नहीं है। तो अगला है बैड कैप्टन के द्वारा पूछा गया क्वेश्चन, गर्लफ्रेंड। मैं समझ गया आप क्या <laughs> जानना चाहते हो। तो भाई मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, सीधा सा उत्तर दे दिया आपको। आपने थोड़ा घुमा फिरा के ये थोड़ा घुमा फिरा के आपने ये क्वेश्चन किया, मैं जानता हूँ। सीधे पूछ लेते यार भाई मैंने कुछ बोलना था क्या? नहीं है यार, मेरी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, सच में कोई गर्लफ्रेंड नहीं है। तो एक दो क्वेश्चन मुझे और भी किए थे, मुझे मैसेज भी किए थे। तो एक किया था अनिल ठाकुर ने। अनिल ठाकुर बोलते हैं आपकी हाइट कितनी है? तो भाई मेरी हाइट है सिक्स पॉइंट वन, तो ये आपका आंसर है। और सो गाइज अब आज की video का लास्ट क्वेश्चन है, ये है प्रांजल ठाकुर ने पूछा हुआ। तो ये पूछते हैं what's your all time favourite memory. तो मैं बता देता हूँ मेरी आज तक की सबसे पसंदीदा मेमोरी है, हम एनसीसी कैंप को गए थे टेंथ क्लास में। तो यार वो टाइम ना मैं अभी तक भी नहीं भूला हूँ, वो टाइम अभी भी याद है। बहुत मज़े आते थे उस उस टाइम, बहुत ज़्यादा मज़े। तो यही है मेरी अभी तक की सबसे बेस्ट मेमोरी। तो अगर आगे कोई और चेंज हो जाएगी तो फिर उसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, उसके लिए नेक्स्ट क्यू एन ए में बता दूंगा। बाकी अभी तक की जो है मेरी एनसीसी के, हम जुलाई में गए थे, जुलाई के मंथ में बहुत ज़्यादा मज़े किए थे, दस दिन लिटरली आज तक मुझे वो दिन याद है, बहुत मस्ती करते थे। बाकी यही है प्रांजल ठाकुर आपका आंसर। और आज की क्यू एन ए को यहीं पर हम एंड कर देते हैं। तो गाइज़ यार आज की इस क्यू एन ए को यहीं पर एंड कर देते हैं। बाकी अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो और साथ में बेल आइकन को यार ज़रूर प्रेस करो। आप लोग प्रेस नहीं करते हैं तभी तो आपको नोटिफिकेशन सीधे नहीं आती, नोटिफिकेशन आएगी अगर आप बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करोगे तो। कर दो जल्दी से ऑल पे क्लिक। और मिलते हैं गाइज एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।